नमस्कार दोस्तों, सिर्फ एक वादा अपने आप से जिंदगी भर निभाना, जहां तुम गलत ना हो वहां सर मत झुकाना। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे। स्वागत है आपका अपने YouTube channel KB Rashifal में। आज हम बात करने जा रहे हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों का 5 अगस्त दिन शुक्रवार कैसा रहने वाला है, उन्हें आने वाले समय में किन किन चीजों से सावधान रहना होगा और कुंभ राशि वालों को आने वाले समय में वो कौन कौन सी खुशखबरियां मिलने वाली है। तो दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कुंभ राशि वालों का पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, उनका बिजनेस व्यापार कैसे चलेगा, उनका प्रेम संबंध कैसे रहेगा और साथ ही साथ उनका स्वास्थ्य कैसे रहेगा। तो दोस्तों आज हम इस वीडियो में आज का संपूर्ण राशिफल बताएंगे। अगर दोस्तों आपकी भी कुंभ राशि है तो इस वीडियो को पूरा देखें। दोस्तों आज शुक्रवार है, लक्ष्मी माता का दिन है। दोस्तों कमेंट में जय लक्ष्मी माँ जरूर लिखना। दोस्तों वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पर सिलेक्ट करें। अब बात करते हैं दोस्तों आज के पंचांग की। आज का पंचांग है 5 अगस्त 2022 दिन शुक्रवार। आज की तिथि है अष्टमी। आज का नक्षत्र है स्वाति नक्षत्र। पक्ष चल रहा है शुक्ल पक्ष। दोस्तों आज सूर्यदेव उदय होंगे सुबह पांच बज के चौवालीस मिनट पे और सूर्यदेव अस्त होंगे शाम सात बज के नौ मिनट पे। दोस्तों आज का शुभ समय है सुबह दस बज के छियालीस मिनट से दोपहर बारह बज के छब्बीस मिनट तक रहेगा। अगर दोस्तों कोई शुभ काम करना है तो इसी समय करें, आपके लिए शुभ रहेगा। और साथ ही साथ आज का अशुभ समय दोपहर एक बज के सैतालीस मिनट से दोपहर दो बज के इकतालीस मिनट तक। दोस्तों आज आपका लकी नंबर है छह और लकी कलर है नीला। अब बात करते हैं दोस्तों आज के चाणक्य नीति ज्ञान के बारे में। चाणक्य जी कहते हैं इन गलतियों के कारण रूठ जाती है मां लक्ष्मी। आदमी हमेशा बना रहता है फटे हाल। जी हाँ दोस्तों, जो लोग अपने कर्म को समय पर नहीं करते और उसमें आलस्य करते हैं उनके घर से धन की देवी मां लक्ष्मी रूठ जाती है। दोस्तों कभी भी शाम के समय तुलसी के पौधे को स्पर्श नहीं करना चाहिए। मान्यता है कि जिस घर में तुलसी के पौधे की पवित्रता का पालन नहीं होता वहां से मां लक्ष्मी चली जाती है।
झाड़ू को कभी भी पैरों से नहीं छूना चाहिए और ना ही शाम के समय झाड़ू लगाना चाहिए, क्योंकि इससे मां लक्ष्मी चली जाएगी। दोस्तों, धर्मशास्त्र में शाम के समय बाल और नाखून काटने की मनाही है। मान्यता है कि जो व्यक्ति इस नियम की अनदेखी करता है उसके यहाँ से माता लक्ष्मी नाराज होकर चली जाती है। तो दोस्तों, आज का चाणक्य नीति ज्ञान आपको पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कर देना। अब बात करते हैं दोस्तों आज के कुंभ राशि फल के बारे में, कैसा रहेगा आपका आज का दिन, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, आप मानसिक और शारीरिक तौर पर थकान महसूस कर सकते हैं। थोड़ा सा आराम और पौष्टिक आहार आपके ऊर्जा स्तर को उठाए रखने में अहम साबित होगा। भविष्य में अगर आपको आर्थिक रूप से मजबूत बनना है तो आज से ही धन की बचत करें। आपके व्यक्तिगत मोर्चे पर कोई बड़ी चीज होने वाली है जो आपके और आपके परिवार के लिए उल्लास लेकर आएगी। रोमांटिक मनोभावों में अचानक आया बदलाव आपको काफी खिन्न कर सकता है। खुदरा और थोक व्यापारियों के लिए अच्छा दिन है। आज काफी दिमागी कसरत मुमकिन है। दोस्तों, आप में से कुछ शतरंज खेल सकते हैं, वर्ग पहेली हल कर सकते हैं, कोई कविता कहानी लिख सकते हैं या भविष्य की योजनाओं पर गहराई से सोच सकते हैं। आपके और आपके जीवन साथी के दरमियान कोई अजनबी नोकझोंक की वजह बन सकता है। साथ ही आपको बताएं, आज समय है अपनी दिनचर्या को परिवर्तित और नए अवसरों का सदुपयोग करने का। अपने अकेलेपन पर उदास महसूस कर सकते हैं, लेकिन जल्द ही किसी खास से मुलाकात आपके जीवन में बाहर ले आएगी। आज सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने पर आपके भविष्य में सुरक्षा प्राप्त हो सकती है। आने वाला वक्त आपके लिए एक सपने की तरह है, जिसमें बदलाव और गतिशीलता की पूरी संभावना है। आपकी क्षमताएं और गुण आपका पॉजिटिव पॉइंट है। इसके साथ ही आज आप दृढ़ और ऊर्जावान महसूस करेंगे। याद रखें, सफलता कठिन काम, अध्ययन, बलिदान और लगातार मेहनत का फल है। दोस्तों, अगर अपनी चाहत के प्रदर्शन की कोई प्रतियोगिता होती तो आपको प्रथम इनाम मिलता। आपका साजन सच में भाग्यशाली है, क्योंकि उसे आपसे अधिक प्रेम करने वाला पूरी दुनिया में नहीं मिलेगा। ऋण या रोग की स्थिति में आपका परिवार आपके साथ खड़ा है। आज अपने प्रेम संबंधों में ताजगी और कामुकता महसूस करेंगे।
आलिंगन, चुंबन और प्यार से थपथपाने के साथ शारीरिक प्रेम को प्रकट करना ना भूलें, क्योंकि यह छोटी छोटी बातें आपको एक दूसरे के करीब ले आएंगी। आप अपनी ऊर्जा को सार्थक बदलावों की तरफ ले जाने के लिए उत्तेजित और दृढ़ हैं। बस अपने उत्साह को ऐसे ही बनाए रखें। साथ ही आपको बताएं, आप पर भावनाओं का काबू रहेगा। पिछले कुछ दिन से आपने अपने आप को बहुत नियंत्रण में रखा है, लेकिन आज अपनी भावनात्मक प्रकृति को छुपाने की आपकी सारी कोशिशें बेकार हो जाएंगी। किसी ऐसे काम में अपने पार्टनर को सरप्राइज दें। आपको अपने खुद के स्वभाव में कुछ गहरी विशेषताओं का पता चलेगा और अपने साथ-साथ अपने पार्टनर को भी आप अच्छे से समझ पाएंगे। अब बात करें दोस्तों आपके लव लाइफ की, आपका प्रेम जीवन कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, ये समय अपने रिश्ते में सकारात्मक प्रकृति के बदलाव की योजना के लिए बेहद सही है। आप इसे अगले स्तर तक ले जाने के लिए तैयार रहेंगे, लेकिन पहल आपको करनी होगी। आप स्वाभाविक रूप से मितभाषी और शर्मीले हैं और इसी कारण आपका साथी आपकी सच्ची भावना को समझ नहीं पा रहा और अधर में रहेगा। बस अपने दिल की बात सुने और सारा अविश्वास आपके रिश्तों से गायब हो जाएगा। अब बात करें दोस्तों आपके आज के व्यापार और कैरियर की, तो दोस्तों आप अपने कैरियर की शुरुआत में हैं, इसलिए आपको सीढ़ी पर अगला कदम रखने और पीछे चले गए पथ को देखने की जरूरत है। इन स्थानों में की गई कोई गलती का भुगतान आपको बाद में करना पड़ सकता है। खुद के लिए कुछ प्रस्ताव बनाने के लिए समय निकालें। आपको विरासत में मिला धन का कुछ हिस्सा या पैसा प्राप्त हो सकता है। तो दोस्तों ये था आज का कुंभ राशि का राशिफल। रोज की कुंभ राशि देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑल पर सिलेक्ट करें। आपका दिन शुभ हो। नमस्ते दोस्तों, राधे कृष्णा।